हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आ गया है यूपीएससी की तरफ से कि आपके UPSC GEO SCIENTIST के फॉर्म आउट हो चुके हैं। तो अब आप इन फॉर्म को भर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन में इसका जो नोटिस आया तो 20 सितंबर 2023 को आया था और जो इसकी लास्ट डेट है वो 10 अक्टूबर 2023 है। तो यानी अगर आप UPSC GEO SCIENTIST की जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर दीजिए। और क्या-क्या इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन है वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इस वेबसाइट में जाना पड़ेगा और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा और ये पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में इसमें जो लास्ट डेट है वो आपकी 10 अक्टूबर है, पर यहाँ पे करेक्शन करने की डेट आपको 17 अक्टूबर तक दे रखी है। यानी अगर आपने कोई भी करेक्शन कर ली है, सॉरी कोई भी मिस्टेक कर दी है तो आप करेक्शन कर सकते हैं 17 अक्टूबर तक। और मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे ये लिखा हुआ देखिए, the last date for the submission of application is 10 October till six eighteen hours, यानी आप uh, शाम के छः बजे तक फॉर्म भर सकते हैं। और साथ में एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बोल रखी है कि आपके ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में नेगेटिव मार्किंग होगी, तो जो हर बार होती है वन बाय थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी। और कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आप सेंटर की बात करें तो आपके एग्जामिनेशन सेंटर यहीं 19 जगह होंगे और ये फर्स्ट अप्लाई फर्स्ट अलॉट के बेसिस में मिलेगा, मतलब जो जल्दी अप्लाई कर देगा जितनी सीटें होंगी उसी हिसाब से उनको सेंटर मिल जाएगा, नहीं तो आपको दूसरा सेंटर मिलेगा। इसलिए जितनी जल्दी फॉर्म भरें तो अच्छा। और पेपर आपका तीन स्टेज में होगा। पहले स्टेज में आपका प्रीलिम्स होगा जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा। सेकंड स्टेज में आपका मेंस होगा जिसमें आपका रिटन टाइप पेपर होगा। और थर्ड आपका पर्सनैलिटी टेस्ट यानी इंटरव्यू होगा। और जो आपका मेन एग्जामिनेशन है वो 22 जून को होगा और उसके जो सेंटर है वो भी दे रखे हैं। और अब बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की, कितनी पोस्ट है। तो आप जैसी स्क्रीन में देख रहे हैं पोस्ट आपकी है, तो पोस्ट आपकी देखिए केमिस्ट्री की मैं बात करूँ तो 13 पोस्ट आपके पास है। और ऐसे ही केमिकल ग्रुप ए में भी आपके पास 2 पोस्ट है, यानी टो, टोटल आपके पास 15 पोस्ट हैं यहाँ पे। जल शक्ति विभाग की 2 और 13 आपकी जियो साइंटिस्ट की। अब एज लिमिट की बात मैं करूँ तो एज लिमिट आपकी 32 ईयर्स है, यानी मैक्सिमम 32 ईयर्स तक आप भर सकते हैं। और ये दोनों के लिए, जल शक्ति विभाग के लिए भी और इसके लिए भी, जियो साइंटिस्ट के लिए भी। और सिटीजन ऑफ इंडियन आप होने चाहिए, तो ये तो कोई प्रॉब्लम आपको आने वाली है नहीं। और एज रिलैक्सेशन की बात करें तो वही सेम एज रिलैक्सेशन है, एस सी एस टी को 5 ईयर्स का और ओ बी सी को 3 ईयर्स का। अब साथ में आपको मैं बता दूं, अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मतलब क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो एमएससी आपके पास होनी चाहिए, चाहे एमएससी आपने केमिस्ट्री से की है, चाहे अप्लाइड केमिस्ट्री से, चाहे एनालिटिकल केमिस्ट्री से, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और अगर आप फाइनल ईयर में तो भी आप भर सकते हैं, पर आपको अपना रिजल्ट पास दिखाना पड़ेगा इंटरव्यू तक या जब भी आप सेकंड स्टेज पार कर लेंगे, तो ये इसमें लिखा हुआ है।
कैसे अप्लाई करना है मैंने आपको बता दिया था, ये लिंक है जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। उसके बाद और कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो तो वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। यहाँ पे लास्ट डेट फिर वही सेम जो मैंने आपको बताई थी, टेन अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। अब बात करते हैं प्लान ऑफ एग्जामिनेशन की, कैसे एग्जामिनेशन ये प्लान किया गया है। तो इसमें देखिए स्टेट फर्स्ट में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर होगा, जो जिसके मार्क्स भी काउंट होंगे, याद रखना ये फोर हंड्रेड मार्क्स का होगा और मेंस आपका सिक्स हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें आपके तीन पेपर होंगे और पर्सनैलिटी टेस्ट आपका टू हंड्रेड मार्क्स का होगा। तो टोटल आपका जो मार्क्स आएंगे ट्वेल्व हंड्रेड से आएंगे, जिसमें अगर मैं बात करूं ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में आपके केमिस्ट्री की बात करें तो दो पेपर आपके होंगे, जिसमें पहला जनरल स्टडीज़ का दो घंटे का हंड्रेड मार्क्स का और फिर केमिस्ट्री का दो घंटे का थ्री हंड्रेड मार्क्स का, और नेगेटिव मार्किंग होगी जैसे मैंने आपको बता ही दिया था वन थर्ड, और कोई भी कैलकुलेटर अलाउड नहीं होगा। उसके बाद अगर आप इसे पास कर लेते हैं तब जाके आप मेंस में पहुंचेंगे, जहां पे आपके स्टेज टू में तीन पेपर होंगे। तीन पेपर में तीनों ही केमिस्ट्री होगी, paper one, paper two, paper three, और टू हंड्रेड मार्क्स की होंगी और तीन तीन घंटे की। तो तीन पेपर आपको देने हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ candidate should use international form of Indian numerals, आपको बस वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे ही यूज़ करना है, रोमन यूज़ नहीं करना है। अब उसके बाद अगर आप पास हो जाते हैं तो आप इंटरव्यू में जाएंगे फाइनल, और इंटरव्यू के बाद फाइनल लिस्ट आएगी, तीनों के मार्क्स मिला के जिसके ज़्यादा मार्क्स होंगे उस हिसाब से ही उसको पोस्ट अलॉट हो जाएगी। अब देखिए सिलेबस ये दे रखा है, तो सिलेबस जनरल स्टडीज़ का सेम ही है जैसे यूपीएससी में होता ही है, तो वो सबके लिए सेम है और कॉमन भी है, हर किसी भी आप स्ट्रीम के हों। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर के लिए केमिस्ट्री का सिलेबस ये दे रखा है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर के लिए यानी यानी स्टेज फर्स्ट के लिए। उसके बाद यानी स्टेज फर्स्ट के लिए। उसके बाद अगर आप जाएंगे आगे तो आपको मेंस के लिए भी सिलेबस मिल जाएगा, तो मेंस के लिए भी पूरा सिलेबस आप पढ़ सकते हैं। ये मेंस का सिलेबस है स्टेज टू का, डिस्क्रिप्टिव टाइप, पेपर वन का क्या सिलेबस है, पेपर टू का क्या सिलेबस है, और ऐसे ही पेपर थ्री का क्या सिलेबस है। तो ये आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा, उसे आप तैयारी कर सकते हैं अगर आप प्री में क्वालिफाई जाते हैं तो मेंस के लिए। पर मैं ये कहूँगा आप दोनों ही एक साथ ही तैयारी करें, क्योंकि आपके देखिए जो आपका प्री का पेपर है वही एटीन फेब को, ये मैं आपको दिखाना भूल गया था। यहाँ पे आप देखिए the geo scientist main examination through combined will be held on eighteen Feb twenty twenty four. तो यानी जो आपका पेपर है एटीन फेब को होगा। और उसी के बाद जो आपका मेंस है उसकी डेट भी मैंने आपको बता दी थी, ट्वेंटी टू जून को है। और इंटरव्यू की डेट नहीं बताई गई, इंटरव्यू की डेट वो खुद डिसाइड करेंगे और वो आपका नवंबर के करीब होता है। तो ये एक पूरी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप आपको समझ में आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो या कुछ भी आपको पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझे मेल कर सकते हैं। और आगे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.